तो वेल गाइस, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं धनी लोन एप्लीकेशन के बारे में। अब देखो, अगर आप धनी से loan लेना चाहते हो तो यहाँ पे दोस्तों आपके साथ बहुत बड़ा फ्रॉड यूट्यूब के अंदर चल रहा है और यहाँ पे आपका जो पैसा है वो डायरेक्ट गंवा दिया जा रहा है। अब देखो, इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने रिसर्च किया था कि धनी से आखिर हम loan कैसे ले सकते हैं और आप इतनी बुद्धिजीवी हो कि वैसा कंपनी जो बंद हो चुका है उससे यहाँ पे आप loan apply कर रहे हो और वहां पे जाके आप अपना पैसा कटा दे रहे हो। धनी एप्लीकेशन के बारे में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है अब कंप्लीटली शॉपिंग साइट बन चुका है, जहां पे अब आप सामान वगैरह खरीद सकते हो। यहाँ पे ये जो loan का सेक्शन धनी के अंदर था इसे बंद कर दिया गया है और धनी अभी के टाइम में कोई भी loan आपको नहीं दे रहा है। अब देखो, अगर आप loan लेने के लिए आए हो तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा बेहतरीन एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जो कि आपको धनी से भी बेस्ट है और यहाँ पे आपको विदाउट इंटरेस्ट रेट प्लस यहाँ पे आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड के बिहाफ पे पांच मिनट के अंदर आप loan ले सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे आप प्रूफ देख लो कि यहाँ पे मैं जो आपको एप्लीकेशन बताने वाला हूँ, इस एप्लीकेशन के थ्रू आप साठ हजार रुपए का loan यहाँ पे मैं दिया गया है और एक क्लिक के अंदर इस पैसे को डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट के अंदर हम ट्रांसफर कर सकते हैं। अब देखो, यहाँ पे बहुत बुद्धिजीवी लोग यहाँ पे कमेंट करेंगे कि धनी के अंदर हमने loan apply करना था और यहाँ पे हम आपको दूसरा एप्लीकेशन बताने वाले हैं। तो आज से पहले आप जितने यूट्यूबर्स का वीडियो देख रहे हो वो आपके साथ ठगी कर रहे हैं, क्योंकि धनी यहाँ पे कोई loan नहीं दे रहा और यहाँ पे मेंबरशिप के नाम पे आपसे दूसरा मेंबरशिप खरीदवा दिया जा रहा है। तो चलो दोस्तों, कैसे इस एप्लीकेशन के थ्रू loan apply करना है, ए टू जेड जो प्रोसेस है मैं आपको बता देता हूं। उससे पहले अगर आप Loan Wale Bhaiya को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो क्या कर रहे हो, तो इस चैनल को आप जरूर से सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हमने आपको जो एप्लीकेशन बताया है, सबसे पहले आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे, आपके सामने कुछ टर्म्स एंड कंडीशन आएगा, आप इसको यहाँ से एक्सेप्ट करेंगे। अब यहाँ पे आप एक्सेप्ट करते हैं तो आपको दोबारा से टर्म्स एंड कंडीशन का पेज आएगा, आपको I agree वाले आइकन पे क्लिक करना है और एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करके जो भी आपसे परमिशंस मांगा जा रहा है यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है। देखिए यहाँ पे आपको पाँच हज़ार रुपये से लेके एक लाख रुपए तक का loan मिलेगा, जो कि पाँच मिनट के अंदर मिल जाएगा। मंथली इंटरेस्ट रेट दो से लेके चार परसेंट तक होगा। टाइमिंग होता है तीन से छः महीने तक और प्रोसेसिंग फी यहाँ पे जीरो परसेंट से लेके फिफ्टीन परसेंट के आसपास लगता है। तो इसके लिए आप टेंशन नहीं लो, बहुत ही कम प्रोसेसिंग फी इस एप्लीकेशन के अंदर देखने को मिलता है। तो सिंपली यहाँ से आप इसको नेक्स्ट करोगे। अब आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, यहाँ पे हम इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे। आप जैसे ही लैंग्वेज सेलेक्ट करते हो यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आपसे पूछा जाता है, तो आपका जो भी मोबाइल नंबर होगा आप उसको फिल करेंगे और यहाँ से आप इसको नेक्स्ट कर देंगे। आप जैसे ही यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, अब आपको कैश loan का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे आपको पाँच हजार रुपए से लेके एक लाख रुपए तक का loan मिलेगा और ओनली केवाईसी के अंदर आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो सिंपली यहाँ से आप इसको अप्लाई करोगे। उसके बाद दोबारा से इनका टर्म्स एंड कंडीशन आता है, आप इसको एग्री करेंगे। यहाँ पे हम जैसे ही loan के लिए अप्लाई करते हैं हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। बताया जा रहा है यहाँ पे हमको पचास हजार रुपए तक का loan दिया जाएगा, जिसमें इंस्टेंट डिसबर्सल होगा और यहाँ पे विदाउट डॉक्यूमेंटेशन ये loan हमें मिल रहा है। इसके लिए सिंपली हमें यहाँ से प्रोसीड करना है।
यहाँ पे अमाउंट का टर्म दिखाया जा रहा है, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा, ये सब यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है। एक बार आप इसे क्रॉस चेक करेंगे, उसके बाद यहाँ से आप इसको ओके करेंगे। अब आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पूछे जाते हैं, जैसे कि आपका जो घर है वो आपका खुद का घर है या फिर पेरेंट का है, फिर आप रेंट पे लेके रहते हैं, जो भी होगा यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे आपको रिलेशनशिप स्टेटस में बताना है कि आप सिंगल हो या फिर मैरिड हो, जो भी होगा यहाँ से आप सेलेक्ट करोगे। नीचे आपको जॉब टाइप में बताना है कि आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या फिर स्टूडेंट हैं या फिर क्या है, यहाँ पे आपको इसको कंप्लीट फिल करना है। तो यहाँ पे हमने सारा इन्फॉर्मेशन फिल कर दिया। अब यहाँ से हम नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे एजुकेशन लेवल पूछा जाता है कि आपने पढ़ाई कहाँ तक कंप्लीट की है, वो यहाँ पे आप फिल कर देंगे। नीचे यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि आपका इंडस्ट्री क्या है, किस टाइप की इंडस्ट्री में आप काम करते हैं, वो आप फिल करेंगे। आपका मंथली इनकम कितना है वो आपसे यहाँ पे पूछा जाता है, तो अपना मंथली इनकम आपको फिल करना है, दोनों टर्म्स एंड कंडीशन को टिक करना है और सिंपली आपको नीचे डन वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। सारे इन्फॉर्मेशन को आप जैसे ही यहाँ पे फिल कर देते हो, बताया जाता है कि आपका लोन अंडर इवेल्युएशन में है। अब यहाँ पे आपकी जो भी इन्फॉर्मेशन है उसको चेकआउट किया जाता है और उसके बाद यहाँ पे आपको लोन के लिए बताया जाएगा कि आप एलिजिबल हैं या फिर नहीं हैं। तो इसके लिए आप notify me when it's approve पे क्लिक कर सकते हैं और जैसे ही एप्लीकेशन में आप अप्रूवल का चांसेस आ जाएगा आपको बता दिया जाएगा। सिंपली यहाँ से आप लोन अप्लाई कर पाएंगे। तो दोबारा से ये एप्लीकेशन हमने ओपन किया है, यहाँ पे इन प्रोग्रेस आ रहा है, तो यहाँ पे मैक्सिमम 24 घंटे लग सकते हैं। जैसे ही आप लोन के लिए एलिजिबल हो जाते हैं आपके स्क्रीन पे लोन का ऑफर आ जाता है और यहाँ पे आपको जितना लोन अमाउंट दिया जाएगा टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। एक नॉर्मल सा केवाईसी होता है आधार कार्ड का, उसे आप कंप्लीट करेंगे, सेल्फी अपलोड करेंगे, बैंक डिटेल सबमिट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका जो पैसा है वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। अब आइए हम बात करते हैं एप्लीकेशन कौन सा है। दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है ये एप्लीकेशन है ट्रू बैलेंस, जिसके थ्रू यहाँ पे आप instant personal loan ले सकते हैं और आज के टाइम में ये एप्लीकेशन बहुत ही जेन्युइन है और यहाँ पे आपको personal loan प्रोवाइड करता है। देखिए अगर आप धनी के चक्कर में पहुंच रहे हैं तो मैं आपको दोबारा से बता रहा हूँ, धनी यहाँ पे कोई भी लोन नहीं दे रहा है। यहाँ पे जो मासूम ऑडियंस लोन को है उनको गुमराह किया जा रहा है वीडियोज के थ्रू। तो दोस्तों आप किसी बुरे ट्रैप में मत फंसो, क्योंकि अगर आप धनी के लिए लोन अप्लाई कर रहे हो तो धनी यहाँ पे बंद हो चुका है। बाकी मैं चार पांच और एप्लीकेशन अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप क्लिक करके वहां से भी लोन अप्लाई कर सकते हो। हमें उम्मीद है कि हमारा एफर्ट आपको बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पे नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे फैमिली के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आपको किसी भी एप्लीकेशन में लोन अप्लाई करने में दिक्कत होता है तो आप पर्सनली मुझे व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपको नंबर प्रोवाइड कर दूंगा। तो मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, have a good day.